Hello students, unlock GS academy में आप सभी का स्वागत है। आज ये हमारा यूपी पीसीएस प्रीलिम्स का टेंथ सेशन है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि with reference to the scheme wise allocation in the 23 to 24 union budget, which of the following statement is are correct. तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है कि भाई क्या कह रहा है कि compare to the previous year, भाई पिछले वर्ष के मुकाबले जो हाईएस्ट परसेंटेज जो डिक्लाइन हुआ है वो किस में हुआ है, वो मनरेगा स्कीम में हुआ है जो बजट के अंदर। और सेकंड स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, compare to the previous year, भाई पिछले साल के मुकाबले जो हाईएस्ट परसेंटेज ग्रोथ की गई है एलोकेशन वो किस में हुई है, जल जीवन मिशन में हुई है। तो आपका ये सेकंड स्टेटमेंट गलत है, आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए ओनली वन। ठीक है, तो अब हमें ये भी है कि भाई हमें बजट से जो तीन चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो इसलिए जो इस साल का जो बजट है यूपी का और सेंट्रल गवर्नमेंट का, उन पर हमें अच्छे से ध्यान देना है, क्योंकि इनसे भी तीन चार क्वेश्चन आते आते हैं हर साल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, by which year the target of population stability has been fixed in the India. भाई भारत में जनसंख्या स्थायित्व का लक्ष्य किस वर्ष को निर्धारित किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ईयर 2045। भाई जो नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी थी 2000, उसमें हमारे जो ऑब्जेक्टिव अचीव करना था पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन का, वो कौन से ईयर निर्धारित किया गया था, वो किया गया था 2045 को, ठीक है, 2045 को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब अगला क्वेश्चन क्या है कि which statement is true for financial sector in the union budget 2023। भाई जो हमारा केंद्रीय बजट है 2023 का, उसमें जो वित्तीय क्षेत्र के लिए कौन सा वाक्य सही है हमें ये बताना है। तो इसका आंसर क्या है, आपका आंसर है बी कि जो फिजिकल डेफिशिट है वो 3.5 एलोक-, एलोकेट किया गया कि भाई जो स्टेट, जो स्टेट हैं वो अपनी जीडीपी का 3.5 तक फिजिकल डेफिशिट रख सकते हैं। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भाई अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे 2023 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार कौन सा कथन सही नहीं है, हमें ये बताना है। तो जो इसमें ए है, credit growth of to the service is above 16 since July 2022। भाई ये क्या बोल रहा है कि जुलाई 2022 से जो क्रेडिट ग्रोथ सर्विसेज की थी वो 16% से ऊपर रही है, ये बात बिल्कुल सही है। और जो इकोनॉमिक सर्वे में बताया गया है कि 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स अनाउंस की गई हैं ट्रांसफॉर्मिंग फाइनेंशियल सर्विसेज के लिए, ये भी ठीक है। और सी क्या बोलता है कि जो fashion grocery and general merchandise है वो will be capture nearly two third of the Indian e commerce market by 2030। तो ये स्टेटमेंट गलत है, क्यों? क्योंकि ये 2027 कहा गया है, ना कि 2030। और जो लास्ट स्टेटमेंट है पीएमआई सर्विसेज है विटनेस की गई है स्ट्रॉन्ग एक्सपेंशन सिंस जुलाई 2022। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
कि which of the following is are the type of poverty. भाई इनमें से कौन सा निर्धनता के प्रकार हैं? तो इसमें क्या क्या है? Absolute poverty, relative poverty and subjective poverty. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Answer B option 1, 2 and 3। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which of the following scheme is not correctly match. भाई निम्नलिखित में से कौन सी योजना सही और उसका वर्ष सही सम्मिलित नहीं है, हमें ये बताना है। जो दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना है वो 2014 में लाई गई थी, ये बिल्कुल सही है। और ये क्यों लाया गया था कि भाई जो रूरल एरियाज़ हैं वहाँ पर लोगों को स्किल वर्कर के रूप में कन्वर्ट किया जा सके, ताकि वहाँ पर जो, जो रूरल में जो है रोजगार का सर्जन हो सके, ठीक है, और उन लोगों को बेरोजगारी से बेरोजगारी वहाँ पर कम की जा सके। और बी है rural housing interest subsidy scheme 2017 में आई थी, ये बिल्कुल ठीक है। इसका क्या था कि भाई वहाँ पर अफोर्डेबल हाउस, अ, जो है वहाँ पर उपलब्ध करा जा सके। और जो Shyama Prasad Mukherjee are, are urban mission है वो 2015 में आई थी। तो ये आपका आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि ये 2015 में नहीं, ये 2014 में आई थी, ठीक है, 2015 में नहीं, 2016 में, 2016 में, सॉरी 2016 में आई थी ये, ना कि 2015 में। और सांसद जो आदर्श ग्राम योजना है वो 2014 में आई थी, ये बिल्कुल ठीक है। और Shyama Prasad Mukherjee are urban mission का जो लक्ष्य था इसमें यह था कि जो अर्बन एरियाज़ की जो फैसिलिटीज़ हैं वो हमें प्रोवाइड करवानी थी कहाँ पर, रूरल एरियाज़ में, ताकि जो रूरल टू अर्बन जो माइग्रेशन है उसे कम किया जा सके और वहाँ पर लोगों के पास फैसिलिटीज़ उपलब्ध हो सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि which of the following scheme is are related to Uttar Pradesh. भाई उत्तर प्रदेश से कौन सी स्कीम रिलेटेड है? जो स्त्री निधि स्कीम है वो किससे रिलेटेड है, कौन से स्टेट से? वो है तेलंगाना से, ठीक है, तेलंगाना से रिलेटेड है। और जो कौशल मातृत्व स्कीम है वो किससे रिलेटेड है? वो है छत्तीसगढ़ से। और मातृ शक्ति उद्यमिता स्कीम किससे रिलेटेड है? वो हरियाणा स्टेट से रिलेटेड है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? अनूठी उपहार स्कीम, ठीक है, जो अनूठी उपहार स्कीम है वो किससे रिलेटेड है? वो यूपी से रिलेटेड है, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following scheme programme is not central government programme and it is Uttar Pradesh government programme. भाई कौन सा कार्यक्रम जो केंद्र सरकार का है, ना कि वो केंद्र सरकार से नहीं है, उत्तर प्रदेश सरकार का है। तो जो मनरेगा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट है, ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट है, और पंडित नेहरू उत्कर्ष मिशन ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट का है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर सी, गंगा एक्सप्रेसवे। ये किसका है? ये यूपी गवर्नमेंट का है। ये कब स्टार्ट लाया गया था ये प्रोग्राम? फर्स्ट टाइम 2007 में। इसमें क्या बताया गया था कि भाई जो ईस्टर्न और वेस्टर्न रीजन है।
उत्तर प्रदेश के, उन्हें कनेक्ट करना है आपस में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who was the who was who has written the book from dependence to self reliance भाई from the dependence to self reliance पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी बिमल जलान। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which of the following is known as world wetland day अच्छा हमने देखा थीम्स पे भी क्वेश्चंस पूछ सके हैं और किस दिन कौन सी बनाई जाती है, ये भी क्वेश्चन पहले पूछा गया है, शायद सेकंड क्वेश्चन है इसमें। तो इसका आंसर क्या है आपका? डी हो जाएगा, वेटलैंड सेकेंड फरवरी को बनाया जाता है। और ये क्यों बनाया गया? क्योंकि 1971 में ईरान की जो सिटी थी रामसर, वहाँ पर रामसर कन्वेंशन को साइन किया गया सभी देशों के द्वारा। और इसकी जो 2023 की स्कीम थीम थी वो क्या थी? वेटलैंड रिस्टोरेशन। और 2024 की इसकी थीम क्या है? वेटलैंड एंड ह्यूमन वेलबींग इसकी थीम है। तो आपको ये थीम्स भी याद रखनी है सभी की। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जो वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट है वो कौन पब्लिश करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कब बनाई गई? वर्ल्ड वार, जो वर्ल्ड वार वन था उसके बाद 1919 में इसे बनाया गया और ट्रीटी ऑफ वर्साइल से बनाया गया। और 1946 में इसे यूएन की एक स्पेशल एजेंसी के रूप में मान्यता दी गई। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। और ये ऐसी केवल एक ट्राई पार्टी है जहाँ पर गवर्नमेंट के साथ साथ एम्प्लॉयर्स एंड वर्कर्स रिप्रेजेंट करते हैं। और इस जो ऑर्गेनाइजेशन में है 187 मेंबर स्टेट्स हैं। और आईएलओ को नोबेल पीस प्राइज से भी नवाजा गया है, कौन से ईयर में? 1969 में। तो आपको ये फैक्ट भी याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जो मिड डे मील है, मिड डे मील स्कीम, उसे कौन से ईयर में रीनेम किया गया था as a PM Poshan scheme? तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा? 2021। आंसर आपका डी होगा, 2021 में इसे रीनेम किया गया पीएम पोषण स्कीम। अच्छा, जो मिड डे मील स्कीम है वो 1995 में स्टार्ट की गई थी as a national programme of nutrition support to primary education और इसे रीनेम किया गया national programme of mid day meal in school कब? 2007 में। और इसे फिर दोबारा rename PM Poshan scheme rename किया गया 2021 में। और सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है जो कि सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम है। और इसका लक्ष्य क्या है कि भाई 2021-22 से 2025-26 तक हर स्कूल के अंतर्गत एक कुक मील प्रोवाइड कराई जा सके। और ये स्कीम बीइंग इम्प्लीमेंटेड किसके द्वारा की जा रही है? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। तो आपको मिनिस्ट्री याद रखनी, क्या पता नेक्स्ट टाइम मिनिस्ट्री पूछ ले इससे रिलेटेड कि मिड डे मील को कौन इम्प्लीमेंट कर रही है, कौन सी मिनिस्ट्री। तो मिड डे मील मिनिस्ट्री और मिड डे मील स्कीम को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इम्प्लीमेंट कर रही है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which of the following union budget department 23 to 24 allocation amount approximate is correctly match. भाई किससे रिलेटेड है कि भाई निम्नलिखित में से कौन सा एक केंद्रीय बजट विभाग 2023-24 अनुमानित आवंटित राशि सही सम्मिलित है? तो इसका आंसर क्या है? ए मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में 89,155 करोड़ अलोटेड किए गए हैं। तो चलिए ये हमारा आज के 2023 का पेपर पूरा खत्म होता है। अब हम 2022 का पेपर डिस्कस करेंगे। तो आप हमें Telegram, Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thank you.